राजधानी रायपुर से लगे नवा रायपुर शहीद वीर नारायण सिंह क्रिकेट स्टेडियम में रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज का आयोजन किया गया है। वहीं आज इस सीरीज के पहला सेमीफाइनल इंडिया लेजेंड और ऑस्ट्रेलिया लेजेंड के बीच खेला जाएगा। इंडिया टीम में सचिन तेंदुलकर के सबसे बड़े फैन Sudhir Kumar Choudhary इस वक्त हमारे साथ है। सबसे पहले सर, ETV Bharat में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
आ, आपको देख के ही लग रहा है कि सचिन के कितने बड़े फैन हैं आप। किस तरह ये पैशनेट हुए आप सचिन तेंदुलकर को लेकर, आपने जर्नी ये शुरू की है?
ये जर्नी में स्टूडेंट लाइफ में तीन मैच देखे। 19 जनवरी 2001 को मैंने लाइफ का पहला one day one day India England की ईडन गार्डन में देखे। उसी सीरीज की चौथे वनडे मैंने 28 जनवरी 2001 को ग्रीन पार्क कानपुर देखे और उसी साल 17 अप्रैल को विजयवाड़ा में इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच देखे।
जी।
मतलब स्टूडेंट लाइफ में तीन मैच देखे और जोश जुनून, हम भी क्रिकेट खेलते थे कॉलेज के लिए।
जी।
तो 2002 में सचिन सर से मिलने के लिए मैं साइकिल से जमशेदपुर गए, India West Indies first ODI.
जी।
लेकिन वेस्ट इंडीज आ रहे भारत दौरे पे सचिन सर को चोट लगी और टेनिस एल्बो की वजह से लंदन ट्रीटमेंट के गए और मेरा सपना अधूरा हुआ।
जी।
फिर उसी समय मैंने तय किया कि जब कभी मुंबई मैच होगी तो सचिन सर के घर जाएंगे, मैच देखेंगे, ऑटोग्राफ लेंगे, फ़ोटो खिंचाएंगे, वापसी आएंगे। लेकिन सचिन सर की प्रेम ने मुझे ये दिखाए, हर मैच को पास उस समय से मिलने लगे मुंबई से और हम हमेशा मैच टीम इंडिया को देखते रहे सचिन सर की बदौलत।
जी।
आज हमारे बीच सचिन सर रिटायरमेंट नौ साल पहले ले लिए, लेकिन आज भी सचिन सर की वजह से मतलब टीम इंडिया के टीम इंडिया को सपोर्ट करता हूँ।
जी।
इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर जो भी मैच होते हैं वहाँ भी सपोर्ट करते हैं। लेकिन पुनः सचिन सर ये second road safety world series खेल रहे हैं, तो सचिन सर की टीम और भारत के लिए समर्पित है।
जी।
तो Sachin sir road safety world series के लिए खेल रहे हैं, इसलिए हम सपोर्ट करने के लिए आए हैं।
अच्छा, क्रिकेट को जो है वो भारत में काफ़ी ऊंचा माना, एक त्यौहार की तरह इसको मनाया जाता है और आप जो है पूरा एक पूरा मतलब तिरंगा जो है अपने शरीर पर लपेटे हुए हैं एक तरीके से। तो ये दीवानगी जो है, क्योंकि खिलाड़ी और भी होते हैं, दूसरी दीवानगी और भी होती है फैंस की, लेकिन ये दीवानगी कैसे जागी?
नहीं, हम भी क्रिकेट खेलते थे, हम भी चाहते थे कि क्रिकेटर बने, लेकिन बिहार में बहुत पॉलिटिक्स थी और हम इंटर कॉलेज क्रिकेट भी खेले, लेकिन कभी हम लोगों को ट्रायल हम लोग देते थे, जाते थे दूसरे लड़के, मतलब हम भी एलेवन में नहीं आ पाते थे, फिफ्टीन में रहते।
जी जी।
तो एक पत्रकार को हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, दैनिक हिंदुस्तान के बड़े पत्रकार हैं धीरज कुमार सिंह जी, उन्होंने मुझे ये जिज्ञासा जगाई कि जाओ सुधीर एक बार सचिन से सच, सचिन सर से साइकिल से मिल के आओ।
जी।
फिर 2002 में मैं जमशेदपुर यात्रा की, लेकिन वहाँ सचिन सर को चोट लगने की वजह से ये सपना अधूरा हुआ। फिर 2003 में मुंबई गए, बस ये मेरा सपना पूरा हुआ, वहीं से ये सिलसिला स्टार्ट हुई और न थमने वाली सिलसिला। मैं साइकिल से ही पाकिस्तान के लाहौर में जाकर मैच देखे और सचिन सर की कृपा से ही हम तीन बार बांग्लादेश साइकिल से गए और मैच देखे।
अच्छा, ये दीवानगी जो है वो बहुत ही नायाब है और इस तरह की दीवानगी आपसे पहले और कभी नहीं किसी ने देखी होगी। तो ये दीवानगी जो है वो पहले किसी ने नहीं देखी, आपने इसी तरह कैसे सोचा और लोग देखते हैं जब आपको तो किस तरह आश्चर्य होते हैं?
बस वो सचिन सर की कृपा है। आज नौ साल हो गए सचिन सर के रिटायरमेंट को, फिर भी उन्हीं की बदौलत आज हमें एक मैच को पास मिलती है और हम टीम इंडिया को चेयर करने के लिए हर वेन्यू पे, इंडिया ही नहीं, मैं ऑस्ट्रेलिया सचिन सर वीज़ा और टिकट कराते हैं, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, दुबई, मतलब जितने भी देश क्रिकेट खेलते हैं वहाँ पे वीज़ा और टिकट सचिन सर की बदौलत होती है और हम टीम इंडिया को चेयर करते हैं। और ये मैंने तय किया है, जब तक मेरे शरीर में जान है तब तक हम लहराते रहेंगे तिरंगा, मिस यू तेंदुलकर टेन लिखकर।
अच्छा, ये आखिरी सवाल है कि आप रायपुर आए हैं, यहाँ का क्राउड, क्योंकि आपने पूरा दुनिया ट्रेवल किया है सचिन सर के साथ, तो रायपुर का क्राउड और रायपुर के ऑडियंस कैसे लगती है?
नहीं, बहुत अच्छी ये स्टेडियम है, शहीद वीर सिंह नारायण इंटरनेशनल स्टेडियम। यहाँ पे कभी इंटरनेशनल मैच तो हुई नहीं, लेकिन कुछ सम मैच आईपीएल के हुए और सचिन सर ने ऐसे ऐसे ग्राउंड को चुने जहाँ पे क्रिकेट को मतलब कभी इंटरनेशनल मैच नहीं हुई। तो लास्ट ईयर भी आपने देखे कि ये वीर सिंह नारायण स्टेडियम में सचिन सर मतलब पुराने लेजेंड क्रिकेटरों के साथ खेले। तो इस शहर की खुशकिस्मत है कि बूढ़े, बच्चे, लेडीज सब आकर मतलब लालायित होते हैं कि सचिन सर को, युवराज को, वीरेंद्र सहवाग जी को देखने के लिए। तो बहुत अच्छी भीड़ इकट्ठी होती है और मुझे बहुत खुशी होती है।
तो ये थे हमारे साथ सचिन तेंदुलकर, जिनको क्रिकेट में सबसे ऊंची उपाधि दी जाती है, उनके बहुत बड़े फैन हैं और आप शंखनाद भी आपको वो बजाते हुए दिखाएंगे ये कि किस तरह।
ये शंख नहीं, ये है जंगे ऐलान, टीम इंडिया सबसे महान।
India
Bharat माता की जय।
मिथिलेश साहू के साथ अभिषेक कुमार सिंह, ETV Bharat, रायपुर।